लालची स्कूल बस वाला सुन्दर नगर नाम का एक छोटा सा गाव रहता है उस गाव में स्कूल ना होनी की वज़े से बच्चे दूसरे गाव की स्कूल में पढ़ने जाते थे जो गाव उस गाव से कुछ 15 किलोमेटर दूर था कुछ बच्चे पैदल जाते थे तो कुछ साइकल पर लेकिन उस गाव में कोई भी स्कूल बस सेवा नहीं थी कुछी दिन हो गए थे उस गाव में नयन और तारा नाम के दंपत्ती रहने आये थे हुआ है जो के लिए मैं शुरू कर रहा हूँ, ये बस आपके बच्चों को लेकर स्कूल जाएगी और वहां से वापस भी लेकर आएगी, जिसका खर्चा सिर्फ 500 रुपे महिना होगा। ये सुनकर गाव वाले और बच्चे बहुत खूश हो जाते हैं, इस तरह से दूसरे दिन से ही गाव के बच्चों को नयन अपनी बस में स्कूल छोड़ता है और उन्हें वापस भी लेकर आता है, इस तरह से नयन को अच्छे पैसे मिलने लगते हैं, एक बार उसकी पत्नी ता अरे लेकिन इतने समय तो आप दूसरा काम कर सकते हो ना, जिन से हमें और पैसे मिलेंगे ये सुनकर नयन दूसरे दिन से बच्चों को स्कूल में छोड़ता और शाम तक उस दवरान दो गाव के बीच वो बस चलाने लगता है, लेकिन ये शुरू करने के बाद वो कभी कभी स्कूल में शाम को लेट होने लगता है, जिस वज़े से बच्चों को भी घर चोड़ने के लिए लेट होता था, लेकिन इतने पर नयन रुपता नहीं, उसका लालज इतना बढ़ जाता है कि अब वो गाव के बाहर ही बच्चों को बस से छोड़ता और चला जाने लगा था, ये देखकर एक बच्चा कहता है, अरे क्या अंकल जी, अभी आप गाव के बाहर ही हमे लेता हूँ, उतने में तो यही तक छोड़ सकता हूँ, हम अपने माबाप को शिकायत करेंगे आपकी, हाँ हाँ कह दो, और ये भी कहना कि फीज बढ़ाएंगे, तब ही घर तक छोड़ूंगा, इस तरह नयन दिन बदिन लालची ही होता जा रहा था, जिस वज़े से गाव नहीं लगती, हेड मास्टर जी, नयन को बुलाते है और कहते है, सुनो नयन, तुम्हारी आजकल बहुत शिकायत आ रही है, कि तुम बच्चों को गाव के बाहरी छोड़ रहे हो, अगर ऐसा ही रहा, तो मैं तुमें ये काम करने से रोक दूँगा, और किसी दूसरे बस का इंतजाम करूंगा, नहीं नहीं सर, मैं ऐसा कुछ नहीं कर रहा हूँ, मैंने बसका किराया बढ़ाया, इसलिए गावालों ने मेरे खिला पैसे कहा है आपको, अरे मैं तुम्हारे सारे किस्से सुन चुका हूँ नयन, मैं तुम्हें वार्निंग दे रहा हूँ, अगर आज उसके बाद तुमने ठीक से काम नहीं किया, तो मैं अपनी स्कूल की बस सिवा से निकाल दूँगा, ये सुनकर नयन वहां से चला जाता है, लेकिन वार्निंग लेने के बाद भी नयन सुधरता नहीं, और अपने बीवी के कहे मुताविखी, वो लालच में दूसरे काम लेक और वो कहता है, अरे ये मैंने अपनी बीवी के चक्कर में आके क्या कर दिया, लालच में अच्छा खासा काम गवा बैठा, अब तो घर भी चलाना मुश्किल हो गया है, ये सोचकर नयन घर जाता है, और अपनी बीवी को जोर का थपड मार कर फिर से गावालों के पास जात और उनसे माफी मांग कर हेड मास्टर जी से मिलता है, और बड़ी इमानदारी से अपनी स्कूल बस चला कर लालच छोड देता है, और अच्छे से जीवन भिताने लगता है, कई सालों के बाद दो नामी चोर जेल से छुट कर बाहर आय, एक का नाम रंगा और दूसरे का ना नहीं कुछ सोचा है, सोच रहा हूँ, वापस गावजा करके तो मैं हल चलाओ, अरे क्या विल्ला भाई, अब तो हल भी चलाना आसान नहीं रहा, पुलिस की इतनी मार खाई है कि बदन में ताकत ही नहीं बची, सच का हरंगा, अब तुम ही बताओ क्या कर सकते है, देखो भ कुछ नया और फ्रेश सोचना पड़ेगा, ताकि पकड़े ना जा सके हम, लेकिन ऐसा कैसे होगा, क्या ऐसा कोई धंदा हम कर सकते है, सुनो मेरा प्लैन, आज कल लोग दुकानों में जाकर सामान नहीं खरीतते, बलकि उसे मोबाईल और टीवी में एड़टाइजिंग देखकर ऑनलाइन खरीतते है, एक ऐसा गाव ढूनते है, जहां किसी के घर में टीवी नहीं है, वहाँ पर टीवी लगा कर, लोगों को ऑनलाइन सामान बुलाने का आदी कर देते है, और इसी का फायदा लेकर, हम एक नया फ्रॉड का धंदा आराम से सेट कर सकते है, अरे वा, ये तो सही है, चलो तो फिर काम पर लग जाते है, रंगा और बिल्ला, स जायन टीवी को देखकर हैरान हो जाते है, और उसे देखते ही रहते है, तबी रंगा एक टेबल पर खड़ा होकर कहने लगता है, भाईयों और बहनों, आप जो सामान देख रहे हैं, ये स्पेशल हमारे कमपनी ने तयार किया हुआ जायन टीवी पर दिखा रहे हैं, जो आ आपको बस एक ही चीज करनी है, जो चीज आपको चाहिए उस नंबर पर बात करके बुक करना है, बस आपको वो कुछ ही वक्त में मिल जाएगी, ये सुनकर गाव का एक बुड़ा आदमी रंगा से पूछता है, क्या हम कोई भी चीज बिला सकते हैं, जी हा बुड़ी चाच कोई भी चीज, लेकिन जोश में आकर कही एक चाची ना मंगवा लेना, वो तो नहीं मिलेगी, तभी एक दूसरा आदमी सामने आता है, और वो जायन टीवी पर देखते हुए माइक्रोवेव ओवन का नंबर लगाता है, उधर बिला उसका फोन उठाता है, और थोड़ी ही रंगा और बिल्ला लोगों को यकिन दिलाते हैं कि हकिकत में जायन टीवी में दिखती हुई चीजों को बुलाया जा सकता है, यह देखकर सारे लोग उस टीवी में डिस्पले हो रही चीजों को खरीदने के लिए भारी भीड कर देते हैं, रंगा कहने लगता है, देखिए एकदम से लोगों ने की हुई भीड को देखते हुए, मैं यह बताना चाहता हूँ कि सामान की किलत हो रही है, इसलिए आप सब पहले सामान को बुक कर ले और उसके एक हपते के बाद आपको डिलेवरी मिल जाएगी। सारा पैसा इकटा करते हैं, हपता बीच जाता है, लेकिन लोगों को सामान की डिलेवरी नहीं मिलती। और तो अब वो नंबर भी काम नहीं करता जो जायन टीवी पर बुकिंग करने के लिए होता है। यह देखकर लोग पुली स्टेशन जाते हैं और रंगा बिल्ला के खि जाना कर देगा उसे पाच लाग का इनाम दिया जाएगा। यह पढ़कर बिल्ला और रंगा सोचता है। लेती है और जेल में डाल देती है।